एक दोस्तों गैलेक्सी क्लस्टर है। तो गैलेक्सी क्लस्टर आपका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। अब देखिए इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। देखिए नासा ने हाल ही में हबल स्पेस टेलीस्कोप के माध्यम से कैप्चर की गई आकाशगंगाओं की एक विशाल समूह एबल 370 तस्वीर पोस्ट की है। तो ये क्या है एबल 370 जो है, ये दोस्तों एक विशाल आकाशगंगाओं का समूह है और इसका नाम क्या है, गैलेक्सी क्लस्टर इसे कहा जाता है। तो याद रखना है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा में राज्य दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा में जो राज्य दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है आपका 21 जनवरी को। तो 21 जनवरी आपका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था 50 वर्षों में पहली बार किस देश ने भारत को सेब का निर्यात किया है? तो 50 वर्षों में जो पहली बार जिस देश ने भारत को सेब का निर्यात किया है वो किसने किया है? यूनाइटेड किंगडम ने किया है। तो यूनाइटेड किंगडम आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था भारत की भीम यूपीआई भुगतान प्रणाली को अपनाने वाला पहला पड़ोसी देश कौन सा है? तो देखिए भारत की जो भीम यूपीआई को अपनाया है वो अपनाया है भूटान ने। तो भूटान आपका करेक्ट होता। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था गीत गोविंद गीता काव्य जो है इसके कवि कौन है? तो सभी को पता होगा कौन है, जयदेव है। जयदेव आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था ऋग्वेद काल के देवता कौन है? तो देवता कौन है ऋग्वेद काल के? इंद्र और अग्नि माने जाते हैं जो ऋग्वेद काल के देवता माने जाते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? तो किसके शिष्य थे जो अमीर खुसरो थे? ये थे दोस्तों शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य। तो शेख निजामुद्दीन औलिया आपका राइट होता। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसने कराया था? शाहजहां ने करवाया था। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे या कौन माने जाते हैं या किसने किया था अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का स्थापना? तो किसने की थी? सर सैयद अहमद खान जो है इसके संस्थापक माने जाते हैं आपके। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह कौन थे? तो देखिए कल आपसे मुगल काल के अंतिम जो है बादशाह पूछे गए थे, यहाँ पर आज देखिए आपसे दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह पूछ लिए। तो कौन थे? बहादुर शाह जफर थे। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था खालसा पंथ के संस्थापक कौन थे? तो कौन थे? गुरु गोविंद सिंह जी जो है खालसा पंथ के संस्थापक माने जाते हैं। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था स्वर्ण मंदिर किससे संबंधित होते हैं? तो किससे संबंधित है? जो स्वर्ण मंदिर है ये सिख धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था किस राज्य में हीराकुंड बांध स्थित है? तो किस राज्य में है हीराकुंड जो बांध है ये उड़ीसा राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए आपसे बांध से ही पूछा गया था, अलमाटी बांध पूछा गया था कि निम्नलिखित नदी में किस नदी पर है? तो किस नदी पर है जो अलमाटी बांध है ये आपका कृष्णा नदी पर है। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था लखनऊ किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? तो गोमती नदी के किनारे पर बसा हुआ है ये तो सभी को पता होगा क्योंकि प्रीवियस ईयर एग्जाम में काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था लोकसभा के दो सत्रों के बीच का समय निम्नलिखित में से नहीं हो सकता है। तो कौन सा नहीं हो सकता? वहाँ पर दिया हुआ था छः महीने का। तो छः महीने का जो समय है वो नहीं हो सकता है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो देखिए भारत के जो उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है इसमें दोस्तों निर्वाचन मंडल जिसमें दोनों सदनों के सदस्य रहते हैं।
नेक्स्ट आपसे पूछा गया था भारतीय संविधान में आपातकालीन की अवधारणा किस देश से ली गई है? तो आपातकालीन की जो अवधारणा ली गई है ये कहाँ से ली गई है? ये जर्मनी के संविधान से ली गई है या जर्मनी देश से ली गई है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था राज्य का मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो देखिए जो राज्य का मंत्रिपरिषद होता है ये सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था भारतीय संविधान कब अंगीकृत किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया था। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड माउंटबेटन है जो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हैं। नेक्स्ट देखिए आपसे पवित्र में पूछा गया था कि संधि का नाम बताइए, तो अयादि संधि है पवित्र में। नेक्स्ट देखिए आपसे इत्यादि का पूछा गया था कि संधि विच्छेद करके दिखाएँ या बताएँ क्या होता है, तो इत्यादि का क्या होता है सभी को पता है, इति प्लस आदि होता है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था महोष्ण में का संधि विच्छेद करके बताना था, तो महोष्ण का संधि विच्छेद क्या हो जाता, महा प्लस उष्ण हो जाता। तो राइट आंसर आपका ये था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग बताना था कि क्या है, तो अनुवाद में क्या हो जाएगा, अगर इसको तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा अनु प्लस बाद, तो क्या हो जाएगा उपसर्ग अनु हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था दो अथवा दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं उसको, संधि कहते हैं। दो या दो से अधिक शब्दों से जो मिलकर एक सार्थक शब्द बनता है तो संधि कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था समास का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो क्या होता है समास का जो अर्थ होता है वो होता है संक्षेप। तो संक्षेप आपका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिए आपसे दीनानाथ में पूछा गया था कि कौन सा समास है, तो कर्मधारय समास है। देखिए दोस्तों वीडियो के अंत में मैंने जो है आपको मैथ और रीजनिंग के वो इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए हैं जहां से आपकी परीक्षा में क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, तो उन टॉपिक को जरूर देखना है, वहां से आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था दसमुख में कौन सा समास है, तो बहुव्रीहि समास है दसमुख में। नेक्स्ट पूछा गया था एक तो करेला आप तीता दूजा नीम चढ़ा का अर्थ बताना था कि इस मुहावरे का क्या अर्थ है, तो इसका अर्थ होता है बुरे का और बुरे से संग होना, तो ये आपका राइट हो जाता है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था नाश कर देने के लिए सही मुहावरा क्या होगा, तो पानी फेर देना होता है जो नाश करने के लिए सही मुहावरा होता है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था दिल पक जाने का अर्थ क्या है, तो अत्यंत पीड़ित होना होता है दिल पक जाने का अर्थ। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था आधा तीतर आधा बटेर का अर्थ क्या है, तो देखिए ये जो मुहावरा है इसका अर्थ क्या होता है, बेमेल तथा बेढंगा होना। तो ये आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अब देखिए दोस्तों बात करूं मैं हिंदी की लेवल की कि हिंदी का जो लेवल आ रहा है वो क्या आ रहा है, तो वो आपका ईजी लेवल आ रहा है। हिंदी का आपका इजी लेवल आ रहा है और ओवरऑल एग्जाम की अगर हम बात करें तो वो आ रहा है आपका मॉडरेट, क्योंकि दोस्तों मैथ जो आ रहा है वो थोड़ा सा आपका कैलकुलेटिव आ रहा है, टाइम टेकिंग आ रहा है। और जी के जी एस तो दोस्तों आपका करंट अफेयर की अगर हम बात करें तो 2019 से भी दे रहा है, 2020 और 2021, तो यहाँ से आपका करंट अफेयर पूछा जा रहा है। वैसे दोस्तों जो नॉर्मली क्वेश्चन है मॉडरेट लेवल के वो भी आपकी परीक्षा में जी के जी एस से पूछे जा रहे हैं। देखिए मैथ और रीजनिंग के टॉपिक देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। दर्पण प्रतिबिंब से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, दिशा संबंधी से आपके दो से एक से दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, एडवांस मैथ से दोस्तों चार से पाँच क्वेश्चन आपके देखने को मिल रहे हैं।
पाइप टंकी से आपके क्वेश्चन पूछ रहा है, लाभ हानि से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, अनुपात समान अनुपात से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन से, कथन निष्कर्ष, और देखिए दोस्तों ब्लड रिलेशन से भी आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है।
तो वाराणसी किस नदी के किनारे पर स्थित होगा? देखिए अगर लखनऊ गोमती नदी के किनारे पर स्थित है तो वाराणसी जो है ना ये गंगा नदी के किनारे पर स्थित होगा। तो गंगा नदी यहाँ पे आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन आया था आईपीएल 2020 से कि आईपीएल 2020 का जो तेरहवां संस्करण है ना वो किस शहर में आयोजित नहीं हुआ था। आपको मालूम होगा आईपीएल 2020 से लगातार जीडी में हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन आ रहा है और आज आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आईपीएल 2020 का जो तेरहवां संस्करण हुआ था ना ये आपको मालूम होगा संयुक्त अरब अमीरात में खेला गया था और ये तीन शहर में हुआ था, अबू धाबी, दुबई और शाहजहां। अब इसके अलावा जो है ना जो भी ऑप्शन था आज वो जो है मस्कट ऑप्शन में था। तो ये जो है ना आपका राइट आंसर होगा क्योंकि 19 सितंबर से 10 नवंबर में अबू धाबी, दुबई और शाहजहां तीन शहर में आईपीएल 2020 आयोजित किया गया था। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन आया था सुभाष चंद्र बोस किस दल के नेता थे? तो ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता थे सुभाष चंद्र बोस जी। एक आया था कि लाला लाजपत राय किस दल के नेता थे? अब देखिए दोनों में से एक कंफर्म पूछा है, जिन भी साथियों का सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था बताइए दोनों में से कौन सा आया था। देखिए लाला लाजपत राय वाला अगर पूछा है ना तो ये गरम दल के नेता थे। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, सिमलीपाल नेशनल पार्क कहां पर है? बात करें सिमलीपाल नेशनल पार्क की दोस्तों तो ये उड़ीसा राज्य के मयूरभंज जिले में स्थित है। सिमलीपाल नेशनल पार्क आपका उड़ीसा राज्य के मयूरभंज जिले में स्थित है। एक आया था कि जागोर नृत्य किस राज्य से संबंधित है? जागोर नृत्य का पूछा है कि ये किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपका हरियाणा राज्य से संबंधित होगा। ठीक है दोस्तों, एक आया था तरबूज की फसल को कब उगाया जाता है? देखिए तरबूज की फसल को कब उगाया जाता है ये क्वेश्चन पूछा गया। तो मैं आपको बता दूं उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्रों में तरबूज की बुआई जो है ना फरवरी में की जाती है। वहीं नदियों के किनारों पर खेती करते वक्त बुआई जो है वो नवंबर से मार्च तक करनी चाहिए। इसके अलावा अगर पहाड़ी क्षेत्रों की बात करें तो पहाड़ी क्षेत्रों में मार्च से अप्रैल में बुआई की जाती है। अब डिपेंड करता है कि एग्जाम में आज इनमें से कौन से क्षेत्र का आपसे पूछा है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन आया था जो टेरू, टेरिडोफाइटा होता है वो किससे संबंधित होता है? टेरिडोफाइटा से क्वेश्चन आया है कि टेरिडोफाइटा ये किससे संबंधित है। तो देखिए टेरिडोफाइटा जो है ना ये दोस्तों फर्न और फर्न किस्म के एक पौधे हैं, कोयले के फॉसिलों में ये विशेष रूप से पाए जाते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन आया था भारत का पहला आर्थिक सर्वेक्षण कब हुआ था? देखिए भारत का पहला आर्थिक सर्वेक्षण कब हुआ था ये क्वेश्चन पूछा गया है सेकंड शिफ्ट में। तो ये आपका वर्ष 1950 इक्यावन में हुआ था। ठीक है, एक क्वेश्चन आया था दोस्तों कि Cambridge dictionary 2020 word of year किसे चुना गया है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन जीडी में लगातार देखने को मिल रहे हैं। कैम्ब्रिज डिक्शनरी 2020 का वर्ड ऑफ ईयर जो है ना ये क्वारंटाइन शब्द को चुना गया है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कि वर्ष 2020 में भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है। देखिए दोस्तों वर्ष 2020 में भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है, तो आठ समुद्री तटों को। कौन-कौन से हैं? गुजरात का शिवराजपुर बीच, दीव का घोघला, कर्नाटक का कासरकोड व पदुबिद्री, केरल का कप्पड़, आंध्र प्रदेश का ऋषिकोंडा, ओडिशा का गोल्डन और अंडमान व निकोबार का राधानगर तट को। ये जो आठ जो तट है ना, इन्हें दोस्तों वर्ष 2020 में जो है ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेट मिला है। ठीक है फ्रेंड्स, एक क्वेश्चन आया था इनमें से कौन सा कथन बाबर के बारे में सत्य है, इस प्रकार से क्वेश्चन था। देखिए बाबर जो है ना मुगल वंश का प्रथम शासक था और अंतिम शासक मुगल वंश का बहादुर शाह द्वितीय था। ये कल वाली शिफ्ट में पूछा भी गया था। ठीक है फ्रेंड्स, एक आया था डुगोंग जो है वो भारत के किस राज्य का राजकीय पशु है। बात करें डुगोंग की तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह का जो है ना राजी, राजकीय पशु है। एक क्वेश्चन आया था खेल मंत्री किरण रिजिजू ने दिसंबर 2020 में वर्चुअल रूप से कितने खेलो इंडिया राज्य उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया है। आठ जो है ना खेलो इंडिया राज्य उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया था वर्चुअल रूप से दिसंबर 2020 में। वर्तमान में जो खेल मंत्री है ना वो अनुराग ठाकुर है, ध्यान रखिएगा। देखिए वो कौन-कौन से जो है ना आठ केंद्र थे, नागालैंड, कर्नाटक, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, ओडिशा, केरल और तेलंगाना। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों आज के एग्जाम में कि बृहदेश्वर मंदिर जो है ये भारत के किस राज्य में स्थित है। बात करें बृहदेश्वर मंदिर की, तमिलनाडु के तंजोर में स्थित है। यह एक हिंदू मंदिर है। एक आया था हिंदी का क्वेश्चन, आंखें चार करना मुहावरे का अर्थ बताओ। इसका मतलब होता है किसी से भेंट, मुलाकात या आमना सामना होना या नजरों से नजरें मिलना। ये सभी इसके सही अर्थ हैं, जो भी आज ऑप्शन में था वो सही आंसर था। एक आया था दोस्तों चूना लगाना मुहावरे का अर्थ बताइए। चूना लगाना मुहावरे का अर्थ होगा हानि पहुंचाना या नुकसान पहुंचाना। जो भी दोनों में से ऑप्शन में आया होगा वो आपको सही करना था। एक आया था कि व्योम का पर्यायवाची शब्द बताओ। आकाश, आसमान, गगन, फलक, नभ, ये सभी क्या हैं? व्योम के पर्यायवाची शब्द हैं। इनमें से जो भी आज ऑप्शन में था वो आपको सही आंसर करना था। एक आया था औद्योगिकरण का शुद्ध वर्तनी बताइए। देखिए एग्जाम में औद्योगिकरण गलत लिखा हुआ था, यहाँ पे औद्योगिकरण बिल्कुल सही रूप में लिखा हुआ है।
एक आपसे पूछा गया था कि अत्यधिक का शुद्ध वर्तनी बताइए। दो शुद्ध वर्तनी पूछा गया, औद्योगिकरण और अत्यधिक का। यहाँ पे जो अत्यधिक है ना, ये बिल्कुल शुद्ध रूप में लिखा हुआ है, क्वेश्चन में गलत लिखा गया था जिससे आपको सही करना था। एक आया था क्वेश्चन हिंदी का, जो व्यक्ति किसी के उपकार को मानता हो उसके लिए एकल शब्द बताइए, उसे बोलते हैं कृतज्ञ, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, जो कई भाषाएं बोलता हो उसके लिए एकल शब्द क्या होगा? जो कई भाषाएं बोलता हो उसके लिए एकल शब्द होगा बहुभाषी, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, हवाई किले बनाना मुहावरे का अर्थ बताइए। हवाई किले बनाना मुहावरे का अर्थ होगा योजनाएं करना या काल्पनिक योजनाएं बनाना, ठीक है, ये इसका राइट आंसर था। एक आया था कि मत्स्य का पर्यायवाची शब्द होगा। देखिए मत्स्य का मीन, सफरी, मछली, ये सभी क्या हैं, मत्स्य के पर्यायवाची हो जाएंगे। एक आया था क्रोध का विलोम शब्द, क्रोध का हो जाएगा क्षमा। एक आया था दोस्तों जातीय का विलोम शब्द बताइए, जातीय का विलोम शब्द होगा विजातीय, तो ये इसका बिल्कुल राइट आंसर था। एक आया था झिंगूर जो है ना डैश रहा है, झिंगूर देखिए एक इस
किससे संबंधित है? तो मिक्सिंग एंड मैचिंग ये जो शब्द है, ये जो संबंधित है, ये संबंधित है आपका कोविड टीकाकरण से। तो कोविड टीकाकरण जो था आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, किस राज्य ने अपने कानून के माध्यम से सूक्ष्म वित्त को नियंत्रित करने का प्रस्ताव दिया है? तो ये सूक्ष्म वित्त को नियंत्रित करने का जो प्रस्ताव दिया है किस राज्य ने दिया है? असम राज्य ने दिया है। तो असम जो था इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था, किस संगठन ने the global report on food crisis 2020 तैयार की है? तो किसने तैयार की है? ये की है जी एन ए एफ सी संगठन ने। तो G N A F C जो था आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होता। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था, नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से किसे पुकारा जाता है? तो नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से जो जाने जाता है या पुकारा जाता है वो किसे पुकारा जाता है? सरोजनी नायडू को पुकारा जाता है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था, गदर पार्टी का नेता कौन था? तो कौन थे गदर पार्टी के जो नेता थे, कौन थे? लाला हरदयाल थे। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था, पंजाब में अहमदिया आंदोलन जो हुआ था इसको किसने प्रारंभ किया था? तो किसने प्रारंभ किया था? मिर्जा गुलाम अहमद ने जो है पंजाब में जो अहमदिया आंदोलन होता उसको प्रारंभ किया था। तो मिर्जा गुलाम अहमद इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर होता। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया था, भगत सिंह को निम्नलिखित में से किस कारण से जो है फांसी की सजा दी गई थी? तो जनरल जो सैंडर्स था इसकी हत्या करने के जुर्म में जो है भगत सिंह को फांसी की सजा दी गई थी। तो राइट आंसर जो होता आपका ये था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट पूछा गया था, दिल्ली चलो का नारा किससे संबंधित है? तो सभी को पता होगा किससे संबंधित है, इंडियन नेशनल आर्मी से संबंधित है दिल्ली चलो का जो नारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में एक आम सभा आयोजित की गई थी। तो बताना था कि ये जो सभा आयोजित की गई थी ये किस लिए की गई थी? तो देखिए ये जो सभा आयोजित की गई थी ये की गई थी लोकप्रिय नेताओं की गिरफ्तारियों का विरोध करने के लिए। तो ये आपका राइट आंसर होता। लेकिन एक दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो याद रखेंगे 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, याद रखना है।
देखिए नेक्स्ट पूछा गया था सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते थे? तो सीमांत गांधी के नाम से कौन जाने जाते थे? खान अब्दुल गफ्फार खां जो है सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते थे। देखिए नेक्स्ट पूछा गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजों ने की थी तो क्या की थी? अलीनगर की जो संधि थी वो सिराजुद्दौला के साथ की थी, किस किन्होंने? अंग्रेजों ने। तो याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था पूना पैक्ट किस किस के मध्य हुआ था? तो अंबेडकर जी और गांधी जी इन दोनों के बीच क्या हुआ था? पूना पैक्ट समझौता हुआ था। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो देखिए दोस्तों आज से जो है आपके क्रांति भी स्टार्ट हो गई पूछनी, तो क्रांति भी अब आपकी आगे पूछी जाएंगी। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट क्रांतियां हैं उन सभी को आपको याद करके जाना है। देखिए जैसे श्वेत क्रांति होगी, नीली क्रांति, ये सब, पीली क्रांति, तो ये सभी जो है एग्जाम में आपकी पूछी जा सकती हैं। तो नीली क्रांति का संबंध किससे है? मत्स्य उत्पादन से है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था अंत्योदय कार्यक्रम किसके किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित होता है जो अंत्योदय कार्यक्रम होता है? गरीबों में भी निम्नतम गरीबों का उत्थान करने के लिए जो है अंत्योदय कार्यक्रम को चलाया गया है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था मनी लॉन्ड्रिंग बिल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो मनी लॉन्ड्रिंग बिल का जो संबंध है किससे है? काले धन पर अंकुश लगाने से है मनी लॉन्ड्रिंग बिल का संबंध। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था पूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्धारित कर लेती है, यह उक्ति किसकी है? तो किसकी है जो पूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्धारित कर लेती है? किसने कहा था? जेबी से ने कहा था। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो पारित किया गया था ये पारित किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। तो याद रखेंगे राइट आंसर आपका उन्नीस सौ छियासी हो जाता। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था राजस्व खाते में सरकार की व्यय करने की सबसे बड़ी मद कौन सी है? तो राजस्व खाते में जो सरकार के पास सबसे ज़्यादा व्यय करने की मद है कौन सी है? वो होती है ब्याज भुगतान। तो ब्याज भुगतान आपका राइट आंसर होता। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था भारत में आर्थिक नियोजन कब प्रारंभ हुआ? तो भारत में जो आर्थिक नियोजन प्रारंभ हुआ था वो था एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को। तो एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन आपका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। देखिए अब हम हिंदी के क्वेश्चनों को देखेंगे, यानी कि जो क्वेश्चन इस शिफ्ट में हिंदी से पूछे गए हैं अब हम उन क्वेश्चनों को देखने वाले हैं। देखिए मदन सलाह का पूछा गया था कि किसका पर्यायवाची है, तो कोयल का पर्यायवाची होता है, तो कोयल आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हिंदी से जो आपके क्वेश्चन पूछा रहे हैं उसमें दोस्तों तीन से चार आपके पर्यायवाची पूछ रहा है, तीन से चार आपके दोस्तों विलोम शब्द हो गए और तीन से चार मुहावरे और एक दोस्तों गद्यांश दे देता है तो उससे भी क्वेश्चन चार से पाँच क्वेश्चन उससे पूछ लेता है। तो यहाँ से आपके क्वेश्चन जो है हिंदी में पूछे जा रहे हैं। देखिए मनोज का पर्यायवाची पूछा गया था कि मनोज का पर्यायवाची क्या होता है, तो कामदेव जो होता है ये मनोज का पर्यायवाची होता है और कामदेव भी आपको ऑप्शन में दिया हुआ था। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था उत्कंठा का पर्यायवाची है, यानी कि दोस्तों उत्कंठा का पर्यायवाची क्या है या उत्कंठा किसका पर्यायवाची है, तो ये जो होता है ये दोस्तों लालसा का पर्यायवाची होता है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था आख्यान का पर्यायवाची क्या है, तो आख्यान का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? बरतात हो जाएगा। तो बरतात आपका यहाँ पर राइट आंसर था।
देखिए नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, सप्तशती में कौन सा समास है? देखिए सप्तशती में जो समास है वो कौन सा समास है? द्विगु समास है। देखिए दोस्तों समास से भी आपके तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, तो समास को भी आप अच्छे से देख कर जाना। और देखिए ये तो इसका गोपाल का पूछा गया था कि गोपाल में जो है कौन सा समास होता है, तो कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास होता है गोपाल में। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था शांति दूत में कौन सा समास है, तो शांति दूत में कौन सा समास होता है? तत्पुरुष समास होता है। तो तत्पुरुष जो था आपका राइट आंसर होता। देखिए नेक्स्ट पूछा गया था अजात शत्रु में कौन सा समास है, तो बहुव्रीहि समास होता है अजात शत्रु में। देखिए नेक्स्ट दोस्तों आपसे मुहावरा पूछा गया था, हंसुओं के ब्याह में खुरपी का गीत का अर्थ बताना था कि इस मुहावरे का क्या अर्थ होता है। तो इस मुहावरे का क्या अर्थ होता है? असंगत बातें करना। तो ये जो था इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था अंगूठी का नग होना, इसका मुहावरे का अर्थ बताना था कि क्या होता है, तो अनुरूप जोड़ा होना। तो अनुरूप जोड़ा होना इस मुहावरे का अर्थ होता है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था राम नाम जपना पराया माल अपना, इस मुहावरे का अर्थ बताना था कि क्या होता है, तो सभी को पता होगा धोखे से धन जमा करना जो है इस मुहावरे का अर्थ होता है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था सरल का विलोम बताना था कि क्या होता है, तो कुटिल होता है जो सरल का विलोम होता है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था गुण का विलोम होगा, तो यानी कि गुण का जो विलोम होगा वो क्या होगा, तो क्या होगा? दोष होगा गुण का विलोम। देखिए नेक्स्ट पूछा गया था जंगम का विलोम शब्द पूछा गया था, तो स्थावर होता है जो जंगम का विलोम शब्द होता है। देखिए नेक्स्ट आपसे गौण का विलोम पूछा गया था कि क्या होगा, तो गौण का विलोम क्या हो जाएगा? प्रमुख हो जाएगा। तो प्रमुख आपका राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का। अब देखिए दोस्तों मैथ और रीजनिंग के उन इंपॉर्टेंट टॉपिक को देख लीजिए जहां से आपकी परीक्षा में लगातार क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प भी मिलेगी। देखिए दोस्तों मैथ में जो है आपके एडवांस मैथ से चार से पाँच क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं और दर्पण प्रतियम से आपके क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, रीजनिंग में दिशा संबंधी आपके दो क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, पाइप टंकी से आपके क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, लाभ हानि से आपके क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं और अनुपात समान अनुपात से आपके क्वेश्चन देखने को मिले हैं। देखिए सिंप्लीफिकेशन से आपके दो क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, कथन निष्कर्ष आपके क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, ब्लड रिलेशन से आपके क्वेश्चन पूछे।